इद गा, मुंसी प्रेम चंजी की कहानी रस्तुत करते हैं आप लोग के सामने, मैं कैलाश पंडित रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद इद आई है, कितना मनोहर, कितना स्वाहवना प्रभाद है वरक्षो पर अजीव हर्याली है, खेतों में कुछ अजीव रोनक है, आस्मान पर कुछ अजीव लालिमा है आज का सूर्य देखो, कितना प्यारा, कितना शीतल है, यानि संसार को ईद की बधाई दे रहा है गाउं में कितनी हलचल है ईदगा जाने की तयारिया हो रही है और सबसे जाधा प्रसंद है हामिद वे चार-पांच साल का घरीब सूरत दुबला पतला लड़का जिसका बाप गत वर्ष हेजे की भेट चड़ गया और माना जाने क्यों पीली होती होती एक दिन मर गई अब हामिद अपनी बूरी दादी आमीना के गोद में सोता है और उतना ही प्रसंद है उसके अबाजान रुप्य कमाने गए हैं बहुत सी थैलिया लेकर आएंगे अमी जान अल्ला मिया के घर से उसके लिए बड़ी अच्छी अच्छी चीजे लाने गई है इसलिए हामिद प्रसंद है आशा तो बड़ी चीज है और फिर बच्चों की आशा हामिद के पैर में जूते नहीं है सिर्फ पर एक पुरानी दुरानी टोपी है जिसका गोटा का पड़ गया है फिर भी वह प्रसंद है अभागिन अमीना अपनी कोठी में बैठी रो रही है आज एद का दिन उसके घर में दाना नहीं आज आबिद होता तो क्या इसी तरह एद आती और चली जाती हामिद भीतर जाकर दादी से कहता है तुम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले आउंगा बिल्कुल न डरना अमीना का दिल कचोट रहा है गाउं के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं हामिद का बाप अमीना के सिवा और कौन है उसे कैसे अकेले मिले जाने दे उस भीड भाड में बच्चा कई खो जाये तो क्या हो नहीं अमीना उस वैं थोड़ी थोड़ी दूर पर उसे गोद में ले लेगी लेकिन यहां सेवया कोन पकाएगा पैसे होते तो लोटते लोटते सब सामगरी जमा करके चटपट बना लेती यहां तो घंटों चीज़े जमा करते लगेंगे मांग का ही तो भरुसा ठहरा उस दिन फहीमन के कप अपड़े इसले थे आठ आने पैसे मिले उस अठनी को इमान की तरह बचाती चली आती थी इसी एद के लिए लेकिन कल ग्वालिन सिर्फ पर सवार हो गई तो क्या करती है हामित के लिए कुछ नहीं है तो दो पैसे का दूद तो चाहिए ही अब तो कुछ दो आने पैसे पार अल्ला ही बेड़ा पार लगाई गाउं से मेला चला और बच्चों के साथ हामित भी जा रहा था हामित के पैरों में तो जैसे पर लग गए हैं वैं कभी ठक सकता है शेहर का दामन आ गया सड़क के दोनों और अमीरों के बगीचे हैं पक्की चार दिवारी बनी हुई ह पेड़ों के आम और लीचियां लगी हुई हैं कभी कभी कोई लड़का कंकड़ी उठाकर आम पर निशाना लगाता है माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है लड़के वहां से एक फलांग पर हैं खूब हस रहे हैं माली को कैसा उल्लू बनाया है बड़ी बड़ी मार त्याने लगी यह अदालत है यह कॉलिज है यह कलब है यह कलब घर है इतने बड़े कॉलिज में कितने लड़के पढ़ते होंगे सब लड़के नहीं हैं सब लड़के नहीं हैं जी बड़े-बड़े आदमी हैं सच उनकी बड़ी-बड़ी मूच्छें हैं इतने बड़े हो है यहां मुर्दों के खोपड़ियnya दोड़ती है और बड़े-बड़े तमाशे होते हैं पर किसी को अंदर नहीं जाने देते और वहां शाम को साहब लोग खेलते हैं बड़े-बड़े आद्मी खेलते हैं मुंचो डाड़ी होंगी सुना है रात को जिन्नात आकर खरीद ले जाते हैं अपा कहते थे कि आधी रात को एक आदमी हर दुकान पर जाता है और जितना माल बचा होता है वह तुलवा लेता है और सचमुच के रुपिये देता है बिल्कुल ऐसे ही रुपिये हामित को यकीन नहीं आया ऐसे पुलिस लाइन है यहीं सब कांस्टेबल कवायत करते हैं रेटन फाइफो रात को विचारे घूम घूम कर पहरा देते हैं नहीं चोरिया हो जाएंगी मौसिन ने प्रतिवाद किया यह कांस्टेबल पहरा देते हैं अजी हजरत यह चोरी कराते हैं शहर के जितने चोर में जाकर जागते रहो पकारते हैं हामिद ने पूछा ये लोग चोरी करवाते हैं तो कोई ने पकड़ता क्यों नहीं महसिन उसकी नादानी पर महसिन उसकी नादानी पर द्या दिखा कर बुला अरे पागल इन्हे कौन पकड़ेगा पकड़ने वाले तो ये लोग खुद हैं लेकिन अल्ला इन्हें सजा भी खुब देता है हराम का माल हराम में जाता है अब बस्ती घनी होने लगी इदगा जाने वालों की टोलिया नजर आने लगी बच्चों के लिए नगर की सभी चीजें अनोखी थी सहसा ईदगा नजर आई उपर इमली के घने वरक्षों की चाया है रोजेदारों के पंक्तियां एक के पीछे एक नजाने कहां तक चली जाएंगी नए आने वाले आकर पीछे की कतार में खड़े हो जाते हैं यहां कोई धन और पद नहीं देखता इसलाम की निगाह में सब बराबर है इन ग्रामीनों ने भी वजू किया और पिछली पंक्ति में खड़े हो गए कितना सुन्दर संचालन है कितनी सुन्दर विवस्था लाखों सिर एक साथ सिजदे में जुख जाते हैं फिर सब के सब एक साथ खड़े हो जाते हैं एक साथ जुकते हैं और एक साथ खड़े हो जाते हैं कई बार यही क्रिया होती है जैसे बिजली की लाखों बत्तियां एक साथ जल उठी हो और एक साथ भुज जाएं और यही करम चलता रहा कितना अपूर्व द्रश्य था मानो भाई चारे का एक सूत्र इन समस्त आत्माओं की एक लड़ी में पिरोय हुए है भाग दो नमाज खत्म हो गई लोग आपस में गले मिल रहे हैं तब मिठाई और खिलोनों की दुकान पर धावा होता है यह देखो हिंडोला है एक पैसा देकर चढ़ जाओ कभी आस्मान पर जाते हुए मालूम होगे कभी जमीन पर गिरते हुए यह चर्की है लकडी के हाथी, घोड़े, उंट चड़ों में लटके हुए हैं एक पैसा देकर बैठ जाओ और पच्चिस चक्रों का मजा लो महमूद और महसिन और नूरे और सम्मी इन घोड़ों और उंटों पर बैठते हैं हामिद दूर खड़ा है तीन ही पैसे तो तीन ही पैसे तो उसके पास है अपने कोश का एक तिहाई जरा सा चक्र खाने के लिए नहीं दे सकता सब चर्खियों से उतरते हैं अब खिलोंने लेंगे इधर दुकानों की कतार लगी हूई है तरह तरह के खिलोंने हैं सिपाही और गुजरिया राजा और वकील भिष्टी और धोबिन और साधू वाह कित्ते संदर खिलोंने हैं अब बोलना ही चाहते हैं, महमूद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला, कंधे पर बंदूक रखे हुए, मालूम होता है, अभी कवायत के लिए चला आ रहा है, महसिन को भिस्ती पसंद आया, कमर जुकी वही है, उपर मशक रखे हुए है, मशक का मुँ को वकील से प्रेम है, कैसी विद्वता है उसके मुख पर, काला चोगा, नीचे सफेद, अचकन, अचकन के सामने की जेब में घड़ी, सुनहरी जंजीर, एक हाथ में कानून का पोथा लिये हुए, मालूम होता है, अभी किसी आधालत में जिरहा बहस की ये चले जा रहे हैं यह सब दो-दो पैसे के खिलोने हैं, हामित के पास कुल तीन पैसे हैं, इतने महंगे खिलोने वे कैसे ले, खिलोना कहीं हाथ से तूट पड़े, तो चूर-चूर हो जाए, जरा पानी पड़े, तो सारा रंग धुल जाए, ऐसे खिलोने लेकर वे क्या करेगा, किस काम के, ह पिट्टी के ही तो हैं गिरे तो चक्ना चूर हो जाएं लेकिन लल्चाही हुई आँखों से खिलोनों को देख रहा है और चाहता है कि जरा देर के लिए उन्हें हाथ में ले सकता है उसके हाथ अनाया सी लपकते हैं लड़के इतने त्यागी नहीं होते हैं विशेशकर जब अभी नया शोक है हामिद ललचता रह जाता है खिलोनों के बाद मिठाईय आती हैं किसी ने रेवडियां ली किसी ने गुलाब जामुन किसी ने सोहन हलवा मजे से खा रहे हैं हामिद बिरादरी से प्रथक है अब आकी के पास तीन पैसे हैं क्यों नहीं कुछ लेकर खाता लल्चाई आँखों से सबकी और देखता है मौसिन कहता है हामिद रेवडी ले जा कितने खुश्बुदार हैं हामिद को संदेव हुआ मौसिन इतना उदार नहीं लेकिन यह जानकर भी हुए उसके पास जाता है मौसिन दोने से एक रेवडी निकाल कर हामिद की और बढ़ाता है हामिद हाथ फैलाता है मौसिन रेवडी अपने मुँ में रख लेता है महमूत नूरे और सम्मी खुब तालियां बजा बजा कर हसते हैं हामिद खिसिया जाता है मिठाईयों के बाद हामिद कुछ दुकान लोही की चीजों की कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की लड़कों के लिए यहां कोई आकरशन ने था पिस अगे बढ़ जाते हैं हामिद लोही की दुकान पर रुख जाता है कई चिम्टे रखे हुए थे उसे खयाल आया दादी के पास चिम्टा नहीं है तब यह से रूटियां उतारती है तो हाथ जल जाता है अगर वे चिम्टा ले जाकर दादी को दे दे तो यह कितना परसन होगी फिर उनकी उंगलियां कभी नहीं चलेंगी घर में एक काम की चीज़ तो आईगी खिलोने से क्या फाइदा विर्थ में पैसे खराब होते है हामित के साथ ही आगे बढ़ जाते हैं सबील पर सब के सब शर्बत पी रहे हैं देखो सब कितने लालची हैं कितनी मिठाईयां ली मुझे किसी ने एक भी नहीं दी उस पर कहते हैं मेरे साथ खेलो मेरा यह काम करो अम्मा चिम्टा देखते ही दोड़कर मेरे हाथ से ले लेगी और कहीगी मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिम्टा लाया है कितना अच्छा लड़का है इन लोगों के खिलोनों पर कौन इने दुआई देगा बढ़ों की द्वाएं सीधे अल्ला के दर्वार में पहुंसती है और तरंती सुनी जाती है मेरे पास पैसे नहीं है तभी तो मौसिन और महमूद यों मिजाज दिखाते है मैं गरीब सही किसी से कुछ मांगने तो नहीं जाता आखिर अबाजान कभी न कभी आएंगे अमा भी आएंगी ही फिर इन लोगों से पूछूँगा कितने खिलोने लोगे एक एक को टोकरियों खिलोने दूँ तो दिखा दूँ कि दोस्तों के साथ इस तरह का सलूप किया जाता है यह नहीं कि एक पैसे की रेवडियां ली और चड़ा चड़ा कर खाने लगे सब के सब हसेंगे कि हामिद ने चिम्ता लिया है हसे मेरी बला से उसने दुकानदार से पूछा यह चिम्ता कितने का है दुकानदार ने उसकी और देखा और कोई आदमी साथ न देखकर कहा तुम्हारे काम का नहीं है जी विकाओ है की नहीं विकाओ क्यों नहीं है और यहां क्यों लाद लाएं है तो बताते क्यों नहीं क्यों पैसे का है शे पैसे लगेंगे हामिद का दिल बैठ गया ठीक ठीक पाच पैसे लगेंगे लेना हो तो लो निचलते बनो हामिद ने कलेजा मजबूत करके कहा तीन पैसे लोगे यह कहता हुआ वे आगे बढ़ गया कि दुकानदार की घुड़किया नहीं सुने लेकिन दुकानदार ने घुड़किया नहीं दी बुलाकर चिम्टा दे दिया हामिद ने उसे इस तरहें कंदे पर रखा मानों बंदूक है और शान से अकड़ता हुआ संगियों के साथ आया महसिन ने हसकर कहा यह चिम्टा क्यों लाया पगले इसे क्या करेगा हामिद ने चिम्टा को जमीन पर पटक कर कहा जरा अपना भिष्टी जमीन पर गिरा दो सारी पसलिया चूर चूर हो जाएं रिपीट सारी पसलिया चूर चूर हो जाएं बच्चू की महमूद बोला तो यह चिम्टा कोई खिलोना है हामी खिलोना क्यों नहीं है कभी कंदे पर रखा बंढूख हो गई हात में लिया फकीरों का चिम्टा हो गया चाहूं तो इस से मजीरे का काम भी ले सकता हूं एक चिम्टा जमा दूँ तो तुम लोगों के सारे खिलोनों की जान निकल जाए तुम्हारे खिलोने कितना ही जोर लगाएंगे मेरे चिम्टे का बाल भी बाका नहीं कर सकते मेरा बहद्दूर शेर है चिम्टा सम्मी ने खंजरी ली थी प्रभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलोगे? दो आने की है हामिद ने खंजरी की और उपेक्षा से देखा मेरा चिम्टा चाहे तो तुम्हारी खंजरी का पेट फार डाले बस एक चमडे की जिली लगा दी और ढब ढब बोलने लगी जरा सा पानी लग जाए तो खतम हो जाए मेरा बहाद्र चिम्टा आग में, पानी में, आंधी में, तूफान में बराबर डटा खड़ा रहेगा चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया लेकिन अब पैसे किसके पास धरे हैं? फिर मेले से दूर निकलाए हैं नो कब के बजगे? धूप तेज हो रही है घर पहुँचने की जल्दी हो रही है बाप से जिद भी करें तो चिम्टा नहीं मिल सकता हामिद है बड़ा चालाग इसलिए बदमाश ने अपने पैसे बचा कर रखे थे अब बालकों के दो दल हो गए महसिन, महमूद, सम्मी और नूरे एक तरफ हैं हामिद अकेला दूसी तरफ हामिद के पास न्याय का बल है और नीतिक शक्ती एक और मिट्टी है, दूसी तरफ लोहा जो इस वक्त अपने को फोलाद कह रहा है वै अजे है, घातक है अगर कोई शेर आ जाए मिया भिस्ती के चक्के छूट जाए मिया सिपाई मिट्टी की बंदूक छोड़ कर भागे वकील साब की नानी मर जाए चोंगे में मूँ छिपा कर जमीन पर लेट जाए मगर ये चिम्टा ये बहद्दूर ये रुष्त में हिंद लबक कर शेर की गर्दन पर सवार हो जाएगा और उसकी आँखे निकाल लेगा महसिन ने एरी चोटी का जोड लगा कर कहा अच्छा पानी तो नहीं भर सकता हामिद्द चिम्टे को सीधा खड़ा करके कहा भिस्ती को एक डाट लगाएगा तो दोड़ा हुआ पानी लाकर उसके द्वार पर छ्रकने लगेगा महसिन परास्त हो गया पर महमूद ने कुमुक पहुचाई अगर बचा पकड़े जाए तो अदालत में बंधे मंधे फिरेंगे तब तो वकील साब के पैरों में पढ़ेंगे हामिद इस प्रबल तरक का जवाब ने दे सका उसने पूछा हमें पकड़ने कोन आएगा नूरे ने अकड़ कर कहा यह सिपाई बंदुक वाला हामिद ने मूँ छड़ा कर कहा यह बेचारा हम बहाद्रुस्त में हिंद को पकड़ेंगे अच्छा लाओ अभी जरा कुष्टी हो जाए इसकी सूरत देखकर दूर से भागेंगे पकड़ेंगे क्या बिचारे को महसीन को एक नई चोट सूज गई तुम्हारे चिम्टे का मूँ रोज आग में जलेगा उसने समझा था कि हामिद ला जवाब हो जाएगा लेकिन ये बात न होई हमिद तुरंत जबाब दिया आग में बहाद्धुरी कूते हैं जनाब तुम्हारे ये वकील, सिपाई और बिस्ती घर में घुच जाएंगे आग में वह काम है जो ये रुस्त में हिंद ही कर सकता है महमूद ने एक जोड लगाया वकील साब कुर्सी मेज पर बैठेंगे तुम्हारा चिम्टा तो बावर्ची खाने में जमीन पर पड़ा रहेगा मेरा चिम्टा मेरा चिम्टा बावर्ची खाने में नहीं रहेगा वकील साब कुर्सी पर बैठेंगे मेरा चिम्टा बावर्ची खाने में नहीं रहेगा वकील साब कुर्सी पर बैठेंगे तो जाकर उन्हें जमीन पर पटक देगा और उनका कानून उनके पेट में डाल देगा कानून को पेट में डालने वाली बात ऐसी छा गई कि तीनों सूर्मा मूँ ताकते रह गए हामिद ने मैदान मार लिया उसका चिम्टा रुस्त में हिंद है अब उसमें मौसिन, महमूद, नूरे, सम्मी किसी को भी आपत्ती नहीं हो सकती विजेता को हारने वाले से जो सत्कार मिलना स्वभाविक है वे हामिद को भी मिला और उने तीन तीन चार चार आने खर्च किये पर कोई काम की चीज ने ले सके हामिद ने तीन पैसे में रंग जमा लिया सची तो है खिलोनों का क्या भरुसा तूट फूट जाएंगे, हामिद का चिम्टा तो बना रहेगा बरसो संदी की सर्तें तै होने लगी मौसिन ने कहा जरा अपना चिम्टा दो, हम भी देखें तुम हमारा भिष्टी ले कर देखो महमूद और नूरे ने भी अपने खिलोने पेश किये हामिद को इन शर्तों को मानने में कोई आपत्ती ने थी चिम्टा बारी बारी से सब के हाथों में गया और उनके खिलोने बारी बारी से हामिद के हाथ में आई कितने खुबसूरत खिलोने हैं हामिद ने हारने वालों के आशू पोछे मैं तुम्हें चिड़ा रहा था सच ये चिम्टा भला इन खिलोनों का इन खिलोनों की क्या बराबरी करेगा? मालूम है? अब बोलो, अब बोलो. लेकिन महसिन की पार्टी को इस दिलासे से संतोश नहीं होता. चिम्टे का सिक्का खुब बैठ गया है. चिपका हुआ टिकट अब पानी से नहीं छूट रहा है. महसिन, लेकिन इन खिलोनों के लिए कोई हमें दुआ तो न देगा? महमूद, दुआ को लिए फिरते हो. उल्टे मारने पड़े? अम्मा जरूर कहेगी कि मेले मैं से ये मिट्टी के खिलोने मिले? है? हामिद को स्विकार करना पड़ा कि खिलोनों को देखकर किसी की मा इतनी खुश न होगी? रिपीट, जितनी दादी चिम्टे को देखकर होंगी. तीन पैसों में ही तो उसे सब कुछ करना था. और उन पैसों के इस उप्योग पर पच्टावे की बिलकुल जरूरत नहीं थी फिर अब तो चिम्टा रुस्त में हिंद है और सभी खिलोनों का बादशाह. रास्ते में महमूद को भूक लगी. उसके बाप ने केले खाने को दिये. महमूद ने केवल हामिद को साजी बनाया. उसके अन्यमित्र मूँ ताकते रहे गए. यह उस चिम्टे का परसाथ था. अमीना उसके आवाज सुनते ही दोड़ी और उसे गोद में उठा कर प्यार करने लगी. सहसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वे चौकी. यह चिम्टा कहां था? मैंने मोन लिया है. कह पैसे का? तीन पैसे दिये. अमीना ने च्छाती पीट ली. यह कैसा बे समझ लड़का है. कि दोपेहर हुआ, कुछ खाया ना पीया, लाया क्या चिम्टा? सारे मेले में तुझे कोई और चीज नहीं मिली. तो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया? हामित ने अपरादी भाव से का. तुम्हारी उंगलिया तवे से जल जाती थी. इसलिए मैंने लिया. बुढिया क सारी कसक शब्दों में भिखेर देता है. बच्चे में कितना त्याग, कितना सखभाव और कितना विवेक है? दूसरों को खिलोने लेते और मिठाई खाते देखकर इसका मन कितना ललचाया होगा? इतना जब्द इससे हुआ कैसे? वहां भी इसे अपनी बुढिया दादी की याद आती रही? हमीना का मन गदगद हो गया. बच्चे हामित ने बुढ़े हामित का पार्ट खेला था. बुढ़ी आमीना बाली का आमीना बन गई. वह रोने लगी. दामन पहला कर हामित को दुआएं देती जाती थी. रास्मु की बड़ी बड़ी बूने गिराती जाती आमित उसका रहस्य क्या समझ था? समाप्त, धन्यवाद. ये थी मुन्षी प्रेमचंजी की कहानी इद का जिसको स्वर दिया था के राश्य बंडित ने. धन्यवाद.